नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संदीप और आप देख रहे हैं INDIAN BIKE. दोस्तों वीडियो के आखिर में डिस्क्रिप्शन को ज़रूर पढ़ें और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को Subscribe करने के बाद बेल आइकन को ज़रूर दबाना दोस्तों। तो आइए देखते हैं हम पूरा video.
Honda Grazia 125cc scooter, colour matte cyber yellow. इस Scooter में फीचर्स में आपको मिल रहा है new split LED position lamp and headlamp, all new bold design with jet inspired tail lamp, full digital meter, idling stop system, external fuel lid, integrated pass switch, HGT engine with ESP technology, telescopic suspension, front disc brake, multifunction key unit, redesign glove box, silent start with ACG, program FI fuel injection, side stand with engine cut off, stylish muffler protector. दोस्तों इस शोरूम का नाम है MURSHIDABAD HONDA। ये जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स है आप इस पे ज़रूर कॉल करें। साथ ही दोस्तों इस Scooter की डिस वेरिएंट की जो एक शोरूम प्राइस है 85,561 और डाउन वेरिएंट की एक शोरूम प्राइस है 78,236 रुपीज़। दोस्तों Scooter के दोनों साइड में यहाँ पर आपको होंडा बैजिंग देखने को मिल जाएगा। साथ ही दोस्तों इस Scooter की फ्रंट सस्पेंशन में आपको यहाँ पर मिल रहा है टेलीस्कोपिक सस्पेंशन और दोस्तों इसमें आपको मिल रहा है फुल्ली एलॉय व्हील, वो भी फुल ब्लैक कलर में। और इसमें आपको डिस्क मिल रहा है फ्रंट साइड में, क्योंकि ये डिस्क वेरिएंट है, 190 mm की डिस्क आपको फ्रंट साइड में मिल रहा है दोस्तों। और इसमें आपको टायर सेक्शन में मिल रहा है 90 बाई 90 12 इंच की, वो भी ट्यूबलेस टायर दोस्तों। Scooter की रियर साइड सस्पेंशन में आपको यहाँ पर मिल रहा है 3 step adjustable spring loaded hydraulic type. और दोस्तों इसमें स्टेप से आप अगर चाहो तो आप आपके हिसाब से इसमें एडजस्ट कर सकते हो। साथ ही दोस्तों रियर साइड में आपको मिल रहा है ड्रम ब्रेक, वो भी 130 mm की ड्रम ब्रेक आपको रियर साइड में मिल रहा है। फुल्ली ब्लैक एलॉय व्हील है दोस्तों। और साथ ही टायर सेक्शन में आपको यहाँ पर मिल रहा है 90 बाई 110 इंच की, वो भी ट्यूबलेस टायर। दोस्तों Scooter की जो फ्रंट साइड है इसमें आपको मिलता है बहुत ही एग्रेसिव और स्पोर्टी लुक और इसमें आपको मिल रहा है फुल एलईडी डीआरएल सेटअप, देखिए यहाँ पर फ्रंट साइड में। और दोस्तों Scooter की नीचे की ओर आपको साइड इंडिकेटर में एलईडी अपडेट नहीं मिलता है, इसमें अभी भी आपको बल्ब मिल रहा है दोस्तों। लेकिन इस Scooter में आपको फ्रंट साइड में जो हेडलाइट है वो एकदम नीचे मिल रहा है और वो भी फुल एलईडी में डीसी सिस्टम में दोस्तों। लाइट नीचे है तो रोड पे आ जाएगा रात के टाइम ये लाइट, तो आपको विजिबिलिटी बहुत ही बेहतर मिलेगा क्योंकि लाइट नीचे है। और दोस्तों साथ ही इसमें जो बैटरी कनेक्शन आपको मिलता है वो है 12 वोल्ट 5 एएच की। पीछे की ओर की जो लाइट है दोस्तों इसमें भी साइड इंडिकेटर्स बल्ब है और बैक लाइट भी बल्ब है दोस्तों। मुझे तो नहीं लगता कि एलईडी सेटअप है पीछे की ओर, ओवरऑल ठीक ठाक ही है।
Scooter की left side handle in bar weight में आपको मेटल मिल जाता है दोस्तों, फिनिशिंग भी ठीक ठाक है। और ये जो ग्रिप है दोस्तों बहुत ही सॉफ्ट ग्रिप है, बिल्कुल ग्रिप बहुत ही सॉफ्ट है। और दोस्तों ये जो ब्रेक है वो भी बहुत नरम ब्रेक आपको रियर साइड में मिलता है दोस्तों। साथ ही स्विच सेक्शन में आपको यहाँ पर मिलता है हाई बीम लो बीम के साथ इंटीग्रेटेड पास बाय स्विच और यहाँ पर आपको मिलता है साइड इंडिकेटर स्विच और एकदम नीचे आपको मिल रहा है हॉर्न स्विच। Scooter की right side handle in bar weight में आपको यहाँ पर मेटल मिल जाता है दोस्तों, फिनिशिंग भी ठीक ठाक है। और ये जो थ्रॉटल ग्रिप है दोस्तों बहुत ही क्विक रिस्पॉन्स आपको यहाँ पर मिलता है। साथ ही हैंड ऑपरेटेड फ्रंट ब्रेक भी नरम है दोस्तों। और स्विच सेक्शन में आपको यहाँ पर मिलता है आइडलिंग ऑन ऑफ स्विच और नीचे आपको मिल जाता है एक सेल्फ स्टार्ट स्विच। इस Scooter में किक और सेल्फ स्टार्ट के साथ आपको इंजन में मिलता है fan cool four stroke SI engine, displacement 124 CC, maximum power 6.7 kilowatt और maximum torque 10.3 newton metre, clutch type automatic VMAtic. एक स्टाइलिश मफलर प्रोटेक्टर जो फुल्ली मेटल है दोस्तों, उसके साथ इस Scooter में आपको मिलता है एक सिंगल स्टैंड और एक double stand. Multi function key section दोस्तों, यहाँ से सब कुछ होता है, हैंडल लॉक, ओपन, गाड़ी स्टार्ट और सीट ओपन। तो दोस्तों सीट ओपन करने के बाद अंदर आपको मिलता है 18 लीटर अंडर स्टोरेज कैपेसिटी, ठीक ठाक है, हेलमेट आराम से आ जाएगा और आप चाहो तो एक पानी का बोतल भी अंदर रख सकते हो। साथ ही यहाँ पर फ्रंट साइड में आपको दोनों तरफ मिलता है दो हेलमेट हुक्स और दोस्तों इसमें आपको मिलता है एक फास्ट एड किट और एक टूल किट सेटअप। तो इतना ही है दोस्तों सीट के अंदर। दोस्तों इस स्विच को इसे थोड़ा ज़ोर से दबाना है, कटक से एक साउंड आएगा और आपका पेट्रोल लीड ओपन हो जाएगा जो छुपा हुआ है पीछे की ओर। साथ ही यहाँ पर आपको मिलता है 5.3 लीटर की पेट्रोल कैपेसिटी और आपको माइलेज मिल जाएगा 55 प्लस किलोमीटर पर लीटर माइलेज। और फिर आपको इसे थोड़ा हल्का हाथों से इसे दबाना है और ये लॉक हो जाएगा। दोस्तों इस Scooter में आपको मिलता है फुल्ली डिजिटल मीटर कंसोल और आपको इसमें मिलता है malfunction, idling, eco, side indicator और उसके साथ टाइम, सर्विस, फ्यूल और एवरेज। तो दोस्तों ये जो सारा इन्फॉर्मेशन है आपको यहाँ पर ही मिल जाएगा इस फुल्ली डिजिटल मीटर कंसोल में। Scooter की फ्रंट साइड में दोस्तों यहाँ पर आपको मिलता है एक रीडिज़ाइन ग्लव बॉक्स और अंदर आपको मिल जाएगा शायद एक यूएसबी कनेक्शन पोर्ट यहाँ पर। Scooter की फ्रंट साइड में यहाँ पर और दोस्तों ठीक सीट के नीचे यहाँ पर आपको एक कैरी हुक मिलता है। अंडर तीन केजी के अंदर ही आपको इसमें कैरी करना है वजन, वरना टूट सकता है दोस्तों और ये आराम से छुप भी जाता है। फिनिशिंग बहुत ही बढ़िया है।
Side stand engine cut off safety features के साथ कंपनी ये Scooter आपको दे रहा है दोस्तों। साथ ही इस Scooter में आपको मिलता है बहुत ही सॉफ्ट लंबा सीट और इसमें आपको जो seat height मिलता है दोस्तों 708 mm की और ग्राउंड क्लियरेंस Scooter में आपको मिलता है 171 mm की। सीट देखिए कितना नरम है, बहुत ही सॉफ्ट सीट आपको यहाँ पर मिलता है दोस्तों। साथ ही यहाँ पर देखिए आपको होंडा लिखा हुआ मिलेगा और फिनिशिंग भी बहुत ही बढ़िया है दोस्तों। आराम से आप 50 प्लस किलोमीटर डिस्टेंस हर रोज़ कवर कर पाओगे ऐसा मुझे लगता है। साथ ही पीछे की ओर यहाँ पर आपको मिलता है एक स्प्लिट स्पोर्टी गैबरेल जो फुल्ली मेटल मेड है दोस्तों और इस Scooter की कलर के साथ ही इसमें मैचिंग है, तो देखने में भी बहुत ही आई कैचिंग लगता है पीछे की ओर से भी ये Scooter. Scooter की राइडर फुट फ्लोर में दोस्तों आपको यहाँ पर रबर फुट फ्लोर मिलता है, इससे पैर कभी भी फिसलेंगे नहीं और इसके नीचे ही आपको बैटरी सेटअप मिलता है दोस्तों। और इसमें जो गैप है दोस्तों, स्पेस बहुत ही बढ़िया है, इससे आपके पैर कभी भी दुखेंगे नहीं जब आप लॉन्ग राइड करोगे। साथ ही पिलियन फुटरेस्ट में आपको दोनों तरफ ही मेटल मिल जाता है दोस्तों। देखिए इसके ऊपर आपको डॉट देखने को मिल जाएगा, साथ ही आराम से छुप भी जाता है। दोस्तों इस Scooter की कार्ब वेट है 108 केजी और कुछ एक्सेसरीज है जो आपको इसमें इंस्टॉल करना है, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है लेडीज़ फुटरेस्ट 915 रुपीज़ की, जो आपको अलग से परचेस करके इसमें इंस्टॉल करना है। तो दोस्तों ये video आपको कैसा लगा लाइक और कमेंट करना मत भूलिएगा, साथ ही शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ और जाते जाते अगर हो सके तो इस Indian bike channel को Subscribe जरूर कीजिएगा दोस्तों, इससे मैं मोटिवेट होता हूं। तो दोस्तों हम मिलते हैं अगले अपडेट के साथ। Thank you.